Hello Doctors, ये मेरे यानी डॉक्टर SAMEEN MANSURI के metaphorical meaning of mind rubrics का बाईसवां वीडियो है। इस वीडियो का rubric CLINGING With Restlessness doctor Nur की रेपर्टरी से लिया गया है और इसमें सिर्फ CARBO VEGETABILIS दवा दी गई है। डॉक्टर नर की रेपर्टरी का ओरिजिनल रूब्रिक है restlessness mental constant with clinging to persons. Cling या CLINGING, इस शब्द का मतलब है किसी व्यक्ति या वस्तु को अपनी पूरी ताकत लगाकर लिपट जाना, चिमट जाना या पकड़ लेना। यानी ये एक एक्टिव प्रोसेस है जिसमें पेशेंट अपनी खुद की एनर्जी यूज़ करता है ताकि वो किसी चीज़ को पकड़ सके और फिर उस वस्तु से अटैच्ड रहे। इसलिए यहाँ व्यक्ति या वस्तु ने पेशेंट को होल्ड नहीं किया है, लेकिन पेशेंट ने उसे पकड़ रखा है और अब उसे छोड़ नहीं रहा। जब पेशेंट फिजिकल, इमोशनल, फाइनेंशियल या और किसी भी तरह का सपोर्ट चाहता है, तब वो उस सहारे या मदद प्रोवाइड करने वाले इंसान या वस्तु से लिपट जाता है। अब पेशेंट उस सपोर्ट पर डिपेंडेंट होने के कारण उससे दूर नहीं होना चाहता। इसका ये मतलब हुआ कि पेशेंट कमज़ोर है और जो उसे सपोर्ट प्रोवाइड कर सकता है वो व्यक्ति या वस्तु पेशेंट से ज़्यादा स्ट्रॉन्ग या कैपेबल है। इसलिए सहारा मिलने पर पेशेंट उस सपोर्ट प्रोवाइडर से चिपक जाता है और उससे दूर किए जाने की हर कोशिश रेजिस्ट करता है। इस CLINGING बिहेवियर में पेशेंट इस बात की बिल्कुल भी परवाह नहीं करता कि जिससे पेशेंट अटैच होना चाहता है वो पेशेंट के क्लिंग करने से खुश है या नाखुश। इसलिए अगर पेशेंट जिसे क्लिंग कर रहा है वो व्यक्ति पेशेंट को खुद से दूर करने की कोशिश भी करे तो भी पेशेंट की ग्रिप इतनी स्ट्रांग होती है कि सपोर्ट प्रोवाइडर के लिए इस CLINGING से छुटकारा पाना मुश्किल हो जाता है। रेस्टलेस या Restlessness, इस शब्द का मतलब है किसी बात को लेकर बेचैन होना, यानी चाहकर भी आराम या सुकून न महसूस कर पाना। ऐसा व्यक्ति किसी बात से नाखुश होता है और उस बात में बदलाव चाहता है, लेकिन ऐसा न होने पर वो खुद को अनईजी महसूस करता रहता है। कांस्टेंट, इस शब्द का मतलब है कोई ऐसी चीज़ जो लगातार लंबे समय तक एक जैसी रहती है और बदलती नहीं, मतलब उसकी इंटेंसिटी चेंज नहीं होती और वही बात परमानेंट होने के कारण सुख या दुख की वजह कहलाती है।
पर्सन या पर्सन्स, ये शब्द एक पर्टिकुलर लिविंग या नॉन लिविंग थिंग दोनों के लिए इस्तेमाल किया जाता है। With, जब दो इवेंट्स एक ही समय पर या एक साथ होते हैं तब ये शब्द इस्तेमाल किया जाता है। तो CLINGING With Restlessness का मीनिंग ये है कि CARBO VEG पेशेंट किसी चीज़ का सहारा या सपोर्ट पाने के लिए उसे कसकर पकड़ तो लेता है, लेकिन क्लिंग करने पर पेशेंट को उस सहारे में कोई कमी नज़र आती है। अब पेशेंट को रियलाइज़ होता है कि वो उस सपोर्ट से खुश नहीं है, लेकिन पेशेंट को ये भी पता होता है कि जब तक उसे कोई बेहतर ऑप्शन नहीं मिलता तब तक वो इस सपोर्ट को छोड़ नहीं सकता। इसलिए क्लिंग करने के साथ-साथ पेशेंट बेचैन बना रहता है। CARBO VEG पेशेंट की ये सिचुएशन एक ऐसे इंसान जैसी है जिसने पेड़ की एक कमज़ोर टहनी को कसकर पकड़ रखा है, सिर्फ इसलिए ताकि उसे इससे ज़्यादा मजबूत टहनी मिल जाए जिसे पकड़कर वो खुद को सुरक्षित महसूस कर सके। लेकिन जब तक उस इंसान को स्ट्रॉन्गर टहनी नहीं मिलती तब तक उसे इस वीक ब्रांच को पकड़े रहना होगा, भले ही वो इस बात से कितना ही नाखुश क्यों ना हो। एग्जाम्पल वन, चार साल के बच्चे को उसके पेरेंट्स वर्म्स की प्रॉब्लम के लिए ले आए और उन्होंने कहा, डॉक्टर बच्चा अक्सर संडास की जगह खुजाता रहता है और एक दिन हमने देखा कि उसकी पॉटी में कीड़े मौजूद हैं। फिर बच्चे के डैडी ने कहा, डॉक्टर जब से इसे वर्म प्रॉब्लम हुई है बच्चा रात को अक्सर डर जाता है और कहता है भूत भूत। ऐसा बोलकर मेरा बेटा मुझसे लिपट जाता है, लेकिन वो एक पोजीशन में नहीं रहता। गोद में लेने पर भी वो कभी मेरे शर्ट को पकड़ता है तो कभी कॉलर को, लेकिन इसके बावजूद वो कंफर्टेबल नहीं रहता। उसकी मम्मी भी उसे ठीक से होल्ड नहीं कर पाती क्योंकि वो उसकी गोद में भी मूव करता रहता है। दिन में वो भूत के होने की बात यूजुअली नहीं करता। डॉक्टर के सामने भी बच्चा अपने पिता की गोद में बैठा था और उसने अपने डैड को कसकर पकड़ रखा था, लेकिन यहाँ भी वो हाथ पैर मूव कर रहा था, मतलब एक जगह पर आराम से बैठ नहीं पा रहा था। जब डॉक्टर ने इस बच्चे से बात करने की कोशिश की तो बच्चा अपने डैड की तरफ देख रहा था और डॉक्टर से दूर जाने की कोशिश कर रहा था। इस पर बच्चे की मम्मी बोली, डॉक्टर ये अजनबियों से जल्दी घुलता मिलता नहीं है, इसलिए आपसे डर रहा है। अगर घर में भी कोई अजनबी आदमी आ जाए तो ये उन्हें भी ऐसे ही अवॉइड करता है।
फिर बच्चे की मम्मी उससे बोली, अरे बेटा, ये तो डॉक्टर अंकल है और तुम इनसे डर क्यों रहे हो? तुम तो बहादुर लड़के हो, है कि नहीं? बिल्डिंग के सभी बच्चों के मुकाबले में तुम तो कितने स्ट्रांग हो और हैंडसम हो, तो चलो अंकल को हेलो बोलो। ये सुनकर बच्चा थोड़ा मुस्कुराया और फिर थोड़ी देर बाद बोला, हेलो अंकल। इस पर पेशेंट की मम्मी आहिस्ते से बोली, डॉक्टर, इसकी ऐसी झूठी तारीफ करो तो ये बात जल्दी मान जाता है। फिर पेशेंट के डैडी बोले, बच्चे को तो पहले से ही बहुत गुस्सा आता है, वजह कोई ख़ास नहीं होती है, लेकिन हाँ, गुस्सा आने पर इसका चेहरा नीला हो जाता है। उसे देखकर हम तो डर जाते हैं कि कहीं इसकी सांस तो नहीं फूल रही है, लेकिन शुक्र है अब तक ऐसा कुछ नहीं हुआ है। और हाँ, जब से इसे वर्म्स की प्रॉब्लम हुई है, ये सारा दिन बस बिस्तर में पड़े रहना चाहता है। तो इस केस में इस बच्चे को सिर्फ रात के वक्त ही भूतों का डर सताता है और ये फियर भी कीड़े की प्रॉब्लम शुरू होने के बाद शुरू हुआ है। तो ये रूब्रिक है fear of ghosts at night in worm affections. डर के समय और क्लिनिक में भी बच्चा अपने पेरेंट्स को लिपट जाता है, लेकिन वो सुकून से बैठ नहीं पाता और अपने लिम्स को मूव करता रहता है। तो ये रूब्रिक है CLINGING With Restlessness. पेशेंट को अजनबियों से डर लगता है और इसलिए वो उनसे दूरियाँ बनाए रखता है। तो ये रूब्रिक है FEAR of Strangers. अगर बच्चे की झूठी तारीफ की जाए तो वो सामने वाले की बात जल्दी मान लेता है। तो ये रूब्रिक है FLATTERED – Desire To Be. गुस्से के समय बच्चे के चेहरे का रंग नीला हो जाता है, मतलब क्रोध आने पर CARBO VEG पेशेंट के चेहरे का ब्लड सर्कुलेशन कम होने लगता है, इसलिए उनका फेस ब्लू या नॉर्मल स्किन कलर से ज़्यादा वाइट हो जाता है। तो इसके लिए रूब्रिक है ANGER With Face Color Pale Livid. Worm की तकलीफ होने पर पेशेंट सारा दिन बस बेड में रहना चाहता है। तो ये रूब्रिक है bed desires to remain in bed. Example two, तीस साल की महिला बोली कि उसे प्रॉब्लम है। पूछने पर पेशेंट बोली, अरे डॉक्टर, वो होता है ना, उसे क्या बोलते हैं जो फीमेल में चार पाँच दिन के लिए आता है, फिर चला जाता है और फिर पचास साल के बाद आना बंद हो जाता है। जब डॉक्टर ने कहा पीरियड्स, तो पेशेंट बोली हाँ हाँ वही वही, उसी की तकलीफ़ है। ये पीरियड्स महीने में एक बार आने की बजाय दो तीन बार आ जाते हैं।
इसलिए लेडी डॉक्टर को बताया तो उन्होंने सोनोग्राफी करवाने को कहा, लेकिन रिपोर्ट में कुछ पता ही नहीं चला। इसलिए मुझे डर लगने लगा कि कहीं उसमें कोई प्रॉब्लम तो नहीं। अरे वो जो होता है ना जिसमें बेबी नौ महीने के लिए रहता है, अरे उसे क्या कहते हैं? हाँ याद आया, बच्चादानी। हाँ वो बच्चादानी, उसकी कोई बीमारी तो नहीं है? लेकिन फिर टेस्ट में कुछ पता क्यों नहीं चला? वैसे तो मुझे मालूम है कि ये प्रॉब्लम तो होना ही था, क्योंकि ये तकलीफ़ मम्मी को हुई, फिर दीदी को हुई और अब मेरी बारी है। लेकिन क्यों हुआ है ये पता नहीं चल पाया है, इसलिए मैं परेशान हूँ। ऊपर से इस ब्लीडिंग के साथ इतना ज़बरदस्त दर्द उठता है जिसे लगता है कि इस बार मेरे बचने की कोई उम्मीद नहीं है। फिर पेशेंट का हस्बैंड बोला, उस लेडी डॉक्टर की दवा से पेशेंट को कोई ख़ास फ़र्क नहीं पड़ रहा है और अब तो उस डॉक्टर ने भी कहा है कि हमें किसी दूसरे कंसल्टेंट से इलाज करवाना चाहिए। लेकिन पेशेंट है कि उस डॉक्टर का इलाज छोड़ने को तैयार ही नहीं। कहती है ये लेडी डॉक्टर एक्सपीरियंस्ड है, मेरी हिस्ट्री को डिटेल में जानती है और मुझसे बहुत फ्रेंडली है। माना उनकी दवा से आराम नहीं मिल रहा, लेकिन जब तक उनसे बेहतर और उनकी जितनी फ्रेंडली डॉक्टर नहीं मिल जाती तब तक वो दवा लेना बंद नहीं कर सकती। इस पर पेशेंट बोली, नए डॉक्टर के पास जाने का तो टेंशन रहता है, एक तो हमें उसके बारे में कुछ मालूम नहीं, पता नहीं कैसा होगा, वैसे भी किसी अनजान डॉक्टर के सामने मुझे कंफर्टेबल फील नहीं होता। इसी तरह घर में कोई अजनबी आए तो उसके सामने ही मन में ऐसे विचार आते हैं कि ये यहाँ क्यों आया है, इसे क्या काम होगा, क्या पता ये यहाँ से कब जाएगा। फिर पेशेंट का हस्बैंड बोला, डॉक्टर आपके पास भी इसलिए आए हैं क्योंकि उस लेडी डॉक्टर ने आपका रेफरेंस दिया था, तभी पेशेंट यहाँ आने के लिए राज़ी हुई। घर में भी यही हाल है। अगर मुझे घर आने में थोड़ी देर हो गई तो मेरी मम्मी बताती हैं कि मेरी वाइफ बेचैन होकर कभी पूरे रूम में परेड करेगी या फिर एक कुर्सी से दूसरी कुर्सी पर जाकर बैठेगी, बार बार खिड़की से बाहर देखेगी कि मेरी गाड़ी बिल्डिंग के अंदर आई है कि नहीं, मतलब एक पल भी रिलैक्स्ड नहीं रहती। और फिर मेरे आते ही बोलेगी, तुम्हें इतनी देर क्यों हो गई, और तुरंत मुझसे लिपट जाएगी। फिर मुझे उसको खुद से दूर करना पड़ता है और बोलना पड़ता है कि मैं घर तो आ गया हूँ ना, अब तो थोड़ा रिलैक्स हो जाओ। फिर वो थोड़ी शांत होती है। मेरी मम्मी रिलैक्स्ड रहती है, लेकिन ये अब और क्या कहूँ। इस पर पेशेंट बोली, डॉक्टर पतिदेव ऐसी बातों के द्वारा मुझे हमेशा ऐसा फील कराते हैं कि इनकी मम्मी के मुकाबले में मैं बहुत ज़्यादा इमोशनली वीक हूँ और ये बात मुझे बिल्कुल भी अच्छी नहीं लगती। वैसे डॉक्टर आप भी ये सोनोग्राफी की रिपोर्ट देख लीजिए और फिर बताइए कि कोई डरने वाली बात तो नहीं है ना।
तो इस केस में पेशेंट को बात करते समय सही शब्द आसानी से याद नहीं आते। या तो किसी को वो शब्द बोलना पड़ता है या फिर पेशेंट को याद करने की कोशिश करनी पड़ती है, उसके बाद ही पेशेंट सही वर्ड बोल पाती है। तो ये रूब्रिक है forgetful of words while speaking. Patient को ऐसा लगता है कि ये मेट्रोरेजिया की बीमारी उनकी फैमिली प्रॉब्लम है, सिर्फ इसलिए कि पेशेंट की मम्मी और उनकी बड़ी बहन को ये प्रॉब्लम थी, इसलिए पेशेंट को भी ये तकलीफ हो रही है। हालाँकि ऐसा मेडिकली होना ज़रूरी नहीं है। इसलिए ये रूब्रिक है PREJUDICED Traditional Prejudices. प्रेजुडिस मतलब किसी बात के बारे में बिना पूरी जानकारी प्राप्त किए पहले से ही एक फिक्स्ड ओपिनियन बना लेना। ट्रेडिशनल मतलब ख़ानदान या परिवार में काफ़ी समय से चली आ रही अच्छी या बुरी बातें, सोच या तौर तरीके। पेशेंट ने सोनोग्राफी करवाई, लेकिन जब बीमारी का कारण पता न चल सका तो इस पर पेशेंट को डर लगने लगा। एंड में भी पेशेंट ने डॉक्टर से यही पूछा कि रिपोर्ट में कहीं कोई डरने वाली बात तो नहीं लिखी है। इसलिए ये रूब्रिक है FEAR of Dark. मेट्रोरेजिया के समय पेशेंट को इतना दर्द महसूस होता है कि वो सारी उम्मीदें पूरी तरह छोड़ देती है। तो ये रूब्रिक है DESPAIR With The Pains. Patient को दवा से आराम नहीं मिल रहा है, लेकिन फिर भी वो उस लेडी डॉक्टर से मिलने वाले इमोशनल सपोर्ट को छोड़ना नहीं चाहती। इसी तरह पेशेंट अपने हस्बैंड से भी कुछ ज़्यादा ही इमोशनली अटैच्ड है और इसलिए पति के थोड़ी देर से आने पर बेचैन हो जाती है। पेशेंट का रिलैक्स न कर पाना उसके अशांत मन को दर्शाता है और इसलिए हबी के आने पर वो उनसे लिपट जाती है। तो इन दोनों सिचुएशंस में पेशेंट का कॉमन रूब्रिक है CLINGING With Restlessness. पेशेंट अजनबी लोगों की मौजूदगी में बहुत अनकंफर्टेबल महसूस करती है और वो चिंता करने लगती है, इसलिए यह रूब्रिक है ANXIETY In The Presence Of Strangers. Patient के अनुसार उसका पति उसे हमेशा अपनी मम्मी के कंपैरिजन में इंफीरियर या लोअर होने का एहसास दिलाता है। तो ये रूब्रिक है DELUSIONS: Sensation Of Being Smaller. Small और स्मॉलर, इन दोनों Words का डिफरेंस मैंने अपने लैक कैनाइनम वीडियो में एक्सप्लेन किया है, उसका लिंक डिस्क्रिप्शन में है, तो आप उसे रेफर कर सकते हैं। So to summarise, CARBO VEG patient में अपनी असली फीलिंग्स आसानी से एक्सप्रेस करने की हिम्मत नहीं होती है। अंदर से नर्वस होने के बावजूद भी पेशेंट दूसरों के सामने खुद को स्ट्रांग, निडर और कॉन्फिडेंट दिखाने की कोशिश करता रहता है। इसी तरह जब कोई पेशेंट को हर्ट करता है तो पेशेंट उसे डायरेक्टली या ओपनली रिप्लाई करने की बजाय मजाक या टॉन्ट के द्वारा अपनी नाराज़गी एक्सप्रेस करता है।
जब पेशेंट अपनी फैमिली से कुछ एक्सपेक्ट करता है और वो इच्छा अधूरी रह जाती है, तब इसी वजह से पेशेंट बीमार हो जाता है। अब पेशेंट अपने परिवार वालों को पैसे या ज़रूरत की चीज़ें देने में कंजूसी करता है और गैरों पर मेहरबानी करता रहता है। अब उसे सुबह के समय अपने रोज़ के काम करने में भी आलस महसूस होने लगता है। फाइनली पेशेंट इस बात पर ध्यान भी नहीं देता कि वो पूरी तरह से ठीक हो रहा है या नहीं। अब पेशेंट बस यही चाहता है कि वो मर जाए, लेकिन साथ ही साथ उसे मौत का डर भी लगा रहता है। Timidity about appearing in public, affectation, jesting, mocking, sarcasm, ailments from disappointment, avarice, generosity towards strangers, avarice as regards his family, indolence, aversion to work, mourning, indifference, apathy about his recovery, and death desires with fear of death. Avarice, generosity towards strangers, avarice as regards his family, इस रूब्रिक का डिटेल्ड एक्सप्लेनेशन मैंने अपने नक्स वोमिका माइंड रूब्रिक्स के दूसरे वीडियो में दिया है। उसका लिंक भी डिस्क्रिप्शन में है, तो आप उसे रेफर कर सकते हैं। तो मुझे उम्मीद है कि आपको ये रूब्रिक और इसमें मौजूद CARBO VEGETABILIS दवाई समझ आई होगी। अब मैं कमेंट्स सेक्शन में पूछे गए एक सवाल का जवाब प्रोवाइड कर रहा हूँ। एक डॉक्टर ने पूछा है कि सल्फर दवाई डिल्यूजन्स थिन is getting और डिल्यूजन्स EMACIATION Of इन दोनों रूब्रिक्स में मौजूद है, तो इन्हें डिफ्रेंशिएट कैसे करें। डिल्यूजन्स थिन is getting ये रूब्रिक डॉक्टर केंट की रेपर्टरी में दिया गया है और इसमें सिर्फ सल्फर दवाई दी गई है। थिन इस शब्द का मतलब है पतला होना, तो ये वर्ड थिक यानी जाड़े या मोटे शब्द का ऑपोजिट है। गेटिंग ये शब्द एक कंटिन्यूस प्रोसेस दर्शाता है, यानी कोई एक्टिविटी चल रही है और इसी कारण पेशेंट एक स्टेट से दूसरी कंडीशन में ग्रेजुअली जा रहा है। तो डिल्यूजन्स थिन is getting का मतलब है कि सल्फर पेशेंट को ये लगता है कि दिन ब दिन यानी डेली बेसिस पर जो फिजिकल या मेंटल क्वालिटी पेशेंट में काफ़ी हद तक मौजूद थी वो कम होती चली जा रही है। एग्जाम्पल, पेशेंट ने कहा, दिन प्रतिदिन मुझे ऐसा लग रहा है कि मेरे काम करने की एफिशिएंसी कम होती जा रही है। जितने समय तक मैं पहले काम कर पा रहा था, अब मेरे लिए उतने समय तक काम करना मुश्किल हो गया है।
तो यहाँ पेशेंट की एबिलिटी जो पहले ज़्यादा थी, अब गुजरते समय के साथ कम होती जा रही है। मतलब पेशेंट थिक वाली स्टेट से थिन वाली स्टेट में कंटिन्यूसली जा रहा है। DELUSIONS Of EMACIATION, ये रूब्रिक बीबीसीआर रेपर्टरी में दिया गया है और इसमें सल्फर के अलावा दो और दवाइयाँ दी गई हैं। एग्जैक्ट रूब्रिक है DELUSIONS AS Of EMACIATING. Emaciate या इमैशिएशन, इस शब्द का मतलब है भुखमरी या बीमारी के कारण एबनॉर्मल यानी असामान्य रूप से दुबला होना या शरीर से बहुत ज़्यादा मांस और वज़न का कम हो जाना। अगर इसे मेडिकली समझें तो जब शरीर में रिक्वायर्ड न्यूट्रिएंट्स की ज़रूरत से ज़्यादा कमी हो जाती है तब पेशेंट का वज़न या बॉडी मास ग्रेजुअली कम होने लगता है। इसी तरह इस रूब्रिक में सल्फर पेशेंट को मेटाफोरिकली ये लगता है कि जो भी फिजिकल या मेंटल क्वालिटी उसमें मौजूद थी वो ग्रेजुअली इस हद तक कम हो गई है कि अब उसके लिए सर्वाइव या मैनेज कर पाना मुश्किल हो गया है। एग्जाम्पल, पेशेंट बोला, लॉकडाउन के कारण अब घर चलाना इतना मुश्किल हो गया है कि बीवी के कंगन गिरवी रखकर पैसे उधार लेने की नौबत आ गई है। तो जहां थिन में पेशेंट की हालत सिर्फ पतली यानी कम हो गई है, वहीं इमैशिएशन में पेशेंट की कंडीशन इतनी ख़राब हो गई है कि अब सर्वाइव कर पाने के लिए पेशेंट दूसरों की हेल्प लेने पर मजबूर हो गया है। याद रहे, ये दोनों रूब्रिक्स पेशेंट की प्रेजेंट कंडीशन यानी वर्तमान स्थिति को दर्शाते हैं, जिसमें पेशेंट किसी इंपॉर्टेंट बात में ग्रेजुअल और कंटिन्यूस कमी महसूस कर रहा है। इसी तरह आप में से जिन डॉक्टर्स ने मेरे वीडियोस में बताई गई मेडिसिन्स के बारे में यूज़फुल और रेलेवेंट सवाल पूछे हैं, उनमें से एक का जवाब मैं अपने आने वाले हर वीडियो में देने की कोशिश करूंगा, ताकि बाकी व्यूअर्स के डाउट्स भी क्लियर हो जाएं। मैंने अपने सल्फर वीडियो का लिंक भी डिस्क्रिप्शन में दिया है, तो आप उसे रेफ़र कर सकते हैं। अगर ये वीडियो पसंद आया तो उसे लाइक और शेयर करें और मेरे इस यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें। वीडियो या होम्योपैथी से जुड़े आपके कोई भी सवाल हो या आप फीडबैक देना चाहें तो मुझे कमेंट्स में बताएं। मैं आपके सवालों का जवाब देने की पूरी कोशिश करूंगा। Thank you for watching.